प्रदानमंत्री नरेंद्र मोदी ने महराश्टू के माणा में जनसभा को संबोधित किया इस दौरान उन्होंने कहा कि किस्थिर सरकार भविश्य की जरूरतों को ध्यान में रखते हुए वर्तमान का भी ध्यान रखती है आज हम रेलवे सरक मार्क और वायू मार्क में भारी निवेश कर रहे हैं हमारा वार्शिक बजट बुन्यादी ढाचा पर योचनाओं के लिए ये कॉंग्रेस के 10 साल के बुन्यादी बजट के बराबर है पिये मोदी ने कहा कि विक्सित भारत के निर्माड में महिलाओ की बहुत बड़ी भूमिका है मोदी ने महिलाओ को सशक्त बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी पिछले 10 वर्शों में हजारों महिलाओं स्वैम सहायता समूहों में शामिल हुई है वर्षों से महिलाए गावों के तेजों से विकास में योगदान दे रही हैं हमने एक करोड महिलाओं को लगपती दीदी बनाया है और भारत में जल्थी तीन करोड लगपती दीदी होंगी और ये मेरी कैविंटी है साथियों जब देश में मजबुत सरकार होती है तो उसका ध्यान वर्तमान के साथ ही बविश्य की योजनाओं पर भी होता है यही सोचकर आज भाजपा सरकार रेल, रोड, एरपोर्ट पर अभूत पुर्वक खर्च कर रही है जितना कॉंग्रेस सरकार ने अपने दस साल में खर्च किया उतना आज हम एक साल में खर्च कर रहे हैं तब ही तो आज आज आप हर तरफ आज़ूनिक इंफ्रासक्टर देख रहे हैं इसका सीधाल आप भगवान विट्टल की इस दर्थी को भी हो रहा है यहां पालखी मार्ग हो, रेलिवे का काम हो, हैरपोर्ट का काम हो ऐसे हर काम पर महायूति की हमारी सरकार तेजी से काम कर रही है भाजियों और बहनों, महाराष्ट की जनता जब प्यार देती है, जब आशिरवाद देती है, तो कोई कसर नहीं छोड़ती है